Hello friends, last class में हम लोगों ने Transitional Provision देखा था, देखा था सर। और उस Transitional Provision में हम लोगों ने section 139, section 140, sub section 1, 2 and 3 cover किया था। जरा एक बार ढंग से सुने, एक बार रिकैप कर लेते हैं और उसके बाद थोड़े सेक्शंस कुछ और आगे बढ़ाएँगे। ये जो हम लोग Transitional Provision कर रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि कई लोगों के इनपुट टैक्स की क्रेडिट यहीं से मिलने वाली है माइग्रेशन से। Now what are the procedure, what types, what, what type of kind of rules are framed for that purposes. Now we have to learn carefully. तो better to understand, understand once again it. तो सर हमें आप एक बार और बता दीजिए, जो आपने लास्ट सेशन में बताया था उसको एक बार और बता दीजिए ताकि हमें समझ में आ सके कि हम लोगों को करना क्या है। लास्ट सेशन में मैंने आपको बताया था, जरा ढंग से सुनेंगे। तो हम लोगों ने लास्ट सेशन में क्या-क्या देखा था एक बार देख लेते हैं।
तो हम लोगों ने लास्ट सेशन में।
हम लोगों ने सेक्शन 139 की स्टडी की थी, बिल्कुल की थी। सेक्शन 140 सब सेक्शन 1, 2 एंड 3 के बारे में देखा था, देखा था, बिल्कुल देखा था सर जी। तो आज हमें बताइए हम करें तो करें क्या। सबसे पहले हम लोग सेक्शन 139 पिक करेंगे, फिर से 2 मिनट लगेगा, hardly it will take 2 minutes to get it revise completely. आपको अच्छी तरह मालूम है कि मैंने आपको कहा था इस भ्रम में नहीं रहना है कि कोई अगर बंदा ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड था, अब उसको लगता है कि भाई उसकी सेल 10 लाख 15 लाख थी इसलिए वो उसमें रजिस्टर्ड था वैट वगैरह में, अब चूंकि इसमें 20 लाख की थ्रेशोल्ड लिमिट हो गई है तो it is of no use to get the registered under new law. लेकिन अगर आप बिजनेस कंटिन्यू करते हैं ऑन 30 जून, बट ऑब्वियस है मैक्सिमम पर्सन, मैक्सिमम क्या लगभग सारे लोग अपने बिजनेस को बंद तो कोई नहीं करने जा रहे इसके कारण, तो 30 जून को अगर आप हैं रजिस्टर्ड अंडर एग्जिस्टिंग लॉ तो आपको 1 जुलाई को रजिस्ट्रेशन तो होना ही होना है, माइग्रेशन तो होना ही होना है। आपको प्रोविजनल आईडी और पासवर्ड प्रोविजनल आईडी के थ्रू आपका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन हो जाएगा जो कि 6 महीने तक वैलिड होगा। If you just want to cancel it then you can do it cancel after the registration under the new law. Registration का मतलब not permanent registration, जो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन हुआ है आपका, आप उसको कैंसिल करवा सकते हैं। अगर आप 6 मंथ तक कोई प्रोसीडिंग्स नहीं करवाते हैं कैंसिलेशन का तो after 6 month it will automatically be lapsed. Is it clear? Ji sir, ये आपने हम लोग को बताया था।
यही था आपका सेक्शन 139। अब हम लोग आते हैं सेक्शन 140 की बात करते हैं और ढंग से सुनेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Section 140 transitional arrangement for input tax credit. Important चीज क्या है? अगर हम इंपॉर्टेंट वर्ड्स की बात करें तो सबसे पहला वर्ड है जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है रजिस्टर्ड पर्सन। जब हम रजिस्टर्ड पर्सन की बात करते हैं तो रजिस्टर्ड पर्सन का मतलब होता है इस एक्ट में रजिस्टर्ड पर्सन। किस एक्ट में रजिस्टर्ड? इस एक्ट। इस एक्ट का मतलब CGST, SGST, UTGST। तो रजिस्ट्रेशन तो खैर SGST के हिसाब से होना है तो मान लिया जाएगा CGST में आपका रजिस्ट्रेशन हो गया। तो अ रजिस्टर्ड पर्सन जिसमें शामिल नहीं है सेक्शन 10 यानी कंपोजिशन स्कीम वाले लोग शामिल नहीं हैं, यानी इसमें शामिल नहीं है सेक्शन 10 वाले लोग, कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन अच्छा shall be entitled to take credit. और क्रेडिट का मतलब मैंने बताया था सेनवेट क्रेडिट, और जब मैं सेनवेट क्रेडिट को बता रहा था तो मैंने CST और वैट को अलग कर दिया था और मैंने कहा था ये हम लोग नेक्स्ट सेशन में देखेंगे, आज के इस सेशन में देखेंगे, और आज वो समय आ गया है कि इसको समझें। सेनवेट क्रेडिट का मतलब मैंने आपको डिटेल में बताया था। CENVAT credit means the credit of excise duty as well as the credit of service tax. CENVAT credit का मतलब, सेनवेट मींस ड्यूटी बताया था, एक्साइज ड्यूटी, लेकिन सेनवेट क्रेडिट का मतलब मैंने क्या बताया था? एक्साइज ड्यूटी की credit as well as service tax की क्रेडिट। लेकिन मैंने उसमें CST और वैट को छोड़ दिया था। मैंने कहा कि जब हम लोग का नेक्स्ट सेशन आएगा then at that time will pick it. आज पहले उस चीज को क्लियर कर लें क्योंकि लास्ट सेशन में तो ये सारी चीजें क्लियर हो ही गई थी। यहां मैंने साफ-साफ लिखा है और ढंग से देखेंगे कितना साफ लिखा है। CST shall be refunded under existing law if the provisions followed, else no credit shall be taken under GST on account of CST. अगर आप इसको ऐसे पढ़े तो शायद आप पढ़ तो लें, समझ भी लें, लेकिन एक चीज आपसे छूट रही होगी पढ़ने के बावजूद। मैं जरा उसको इंडिकेट कर देता हूं आपने कौन सी चीज छोड़ दी। CST shall be refunded, इसका मतलब आप ये बोलना चाहते हैं कि CST की कोई क्रेडिट नहीं मिलनी। जी हाँ जी, CST की आपको कोई क्रेडिट नहीं मिलने जा रही, लेकिन अगर आप अपने उन एक्ट के प्रोविजंस को फॉलो करें जो आपके ऊपर लग रहे थे और अगर आपको रिफंड हो सकता है उस प्रोविजंस के तहत तो आपको रिफंड हो जाएगा, लेकिन किस लॉ में? Not under the GST Act but under existing law, but not under the GST system but under the existing law. ये वर्ड है ये।
एग्जिस्टिंग लॉ में आपको मिलेगा। एग्जिस्टिंग यानी ओल्ड लॉज जो चल रहे थे GST आने के पहले। तो सीएसटी एक्ट के हिसाब से registration and turnover act rules थे ही आपके, तो CST shall be refunded under existing law if all the provision. तो ध्यान देने वाली बात है, एग्जिस्टिंग लॉ में कवर होगा, हम उसको क्रेडिट भी नहीं ले सकते और ना तो GST में उसका हम कोई ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं। तो आज के बाद सीएसटी की बात आप लोग हमसे बिल्कुल नहीं करेंगे, जी सर, नहीं करने वाले। वैट की जहां तक बात है तो ये देखिए मैं अंडरलाइन कर रहा हूं, SGST act credit of the amount of VAT and entry tax if any. तो मैंने उसको कहां लिखा है, इसके साथ लिखा है, ये देखें सेनवेट क्रेडिट के साथ लिखा है। तो अब अगर मैं बोलूं कि आपको एक्साइज ड्यूटी की क्रेडिट मिलेगी, यस सर। मैं अगर बोलूं सर्विस टैक्स की क्रेडिट मिलेगी, यस सर। मैं अगर बोलूं वैट टैक्स की क्रेडिट, वैट की क्रेडिट मिलेगी, जी सर, जो स्टेट वैट था। और मैं अगर बोलूं एंट्री टैक्स जो स्टेट गवर्नमेंट द्वारा इंपोज किया गया था उसकी क्रेडिट मिलेगी if any, then it is okay, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे चल सकते हैं जी sir. Carried forward in the return relating to the period ending with the day immediately preceding the appointed day furnished by him under the existing law in such manner as may be prescribed. तो अब मुझे आपको यहां तक कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है, मैं केवल अब आपको इतना ही कह सकता हूं कि अगर आप एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड हैं and you are just going to migrate from existing law to GST law, then in that case you can take the credit of service tax, excise duty, VAT and entry tax. Is it clear? But you are not allowed to take credit of what? अरे बोलो ना, आपको क्रेडिट नहीं मिलेगी सीएसटी की किसी भी तरह से इस GST एक्ट में नहीं आएगा। अच्छा सर, रूल्स हैं, रजिस्टर्ड पर्सन है, एप्लीकेशन है, GST trans within 60 days आपको भरना है फॉर्म अपॉइंटेड डेट से। लेकिन शर्त यह है कि आपका जो ये इनपुट टैक्स क्रेडिट लेने जा रहे हैं शैल not be allowed होगा कब, अगर where the said amount of credit is not as admissible as input tax under the under the GST act. अगर इनपुट टैक्स क्रेडिट मुझे GST में नहीं मिलने वाली नॉर्मल प्रोविजंस के हिसाब से, तो पुराना वाला इधर क्यों आएगा, उसकी तो क्रेडिट वैसे ही नहीं मिलनी। पुराने में भले एलिजिबल था, बल नए एक्ट में, GST एक्ट में वो एलिजिबल नहीं है ड्यूटी क्रेडिट के लिए, तो भले ही पुराने में था, यहां पर उसकी क्रेडिट नहीं मिलने वाली।
अगर उसने अपॉइंटेड डेट के जस्ट पहले के छह महीने की रिटर्न सही समय पर ना भरी हो तो भी उसको क्रेडिट नहीं मिलने वाली। और उसने where the said amount of credit relates to goods manufactured and the important word is and, important word क्या है? And cleared, manufactured and cleared under such exemption notification as notified by the government. अगर उसने कोई ऐसे सामान को मैन्युफैक्चर किया और उसको क्लियर किया जो कि एग्जेम्प्टेड था, जी हाँ, and cleared under such exemption notification as notified by the government. जी, ये चीजें हम लोगों ने लास्ट सेशन में देख ली थी। आते हैं आगे, सेक्शन 140 सब सेक्शन 2, वहां तो हम लोगों ने बात की एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड था, न्यू लॉ में आ गया, उसमें भी रजिस्ट्रेशन है, लेकिन वहां पर केवल इनपुट टैक्स की बात हो रही थी, कैपिटल गुड्स की बात नहीं हो रही। इनपुट की बात हुई थी, कैपिटल गुड्स की बात नहीं हुई। लेकिन अगर हम कैपिटल गुड्स की बात करें तो कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन जिसमें सेक्शन 10 वाला बंदा शामिल नहीं है, कंपोजिशन वाला, अपने अनअवेल्ड क्रेडिट को ट्रांसफर कर सकता है, अनअवेल्ड क्रेडिट को ट्रांसफर कर सकता है क्रेडिट लेने के लिए किसमें? न्यू लॉ में, GST में। क्लियर है? मान लीजिए पहले ये सिस्टम था कि जो हम लोग कैपिटल गुड्स लेते थे उसकी दो पार्ट में हमको क्रेडिट अलाउड होती थी, 50% in the same year and 50% in the subsequent year. तो कहा गया अगर वो 50% आपको मिल चुका है और 50% बाकी है, then you can carry forward over here in this provision. लेकिन अगर हम नॉर्मल सिस्टम की बात करें, GST लॉ एप्लीकेबल होने के बाद अगर हम कोई कैपिटल गुड्स खरीदते हैं ना, तो उसमें ऐसा कोई बाइफर्केशन नहीं होगा कि दो पार्ट में लो, तीन पार्ट में लो, you can get 100% of the credit in the same year. तो फिलहाल नए लॉ में इस तरह का कोई टेंशन नहीं रहेगा। सेक्शन 140 सबसेक्शन 3, एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं है, दिख रहा है जी सर, एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं है, लेकिन वो क्रेडिट लेना चाहता है तो बट ऑब्वियस है, उसको इधर देखें, उसको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। कहां वो रजिस्टर्ड नहीं था? एग्जिस्टिंग लॉ में, लेकिन वो न्यू लॉ में रजिस्टर हो रहा है। हाँ, वो न्यू लॉ में रजिस्टर्ड हो रहा है क्योंकि पहले वाले लॉ में he was not liable to get the registration, not liable means वो थ्रेशोल्ड लिमिट के अंदर था, या वो मैन्युफैक्चर करता था एग्जेम्प्टेड गुड्स का, जी सर, या तो वो सर्विसेज देता था एग्जेम्प्टेड सर्विसेज, जी सर, वो फर्स्ट स्टेज डीलर था, सेकंड स्टेज डीलर था, रजिस्टर्ड इंपोर्टर था, डिपो था मैन्युफैक्चरर का, या फिर वो वर्क कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज देता था जो कि नोटिफिकेशन नंबर 26 डिवाइडेड बाई 2012 का बेनिफिट उठाता था एग्जेम्पशन का।
तो अगर वो कोई ऐसा बंदा पहले था और अब वो रजिस्ट्रेशन ले रहा है GST में, तो कहा गया shall be entitled to take credit in the electronic credit ledger, shall be entitled to take credit in the electronic ledger, credit ledger, credit of, आ, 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 ढंग से सुनेंगे ये वर्ड नया चीज। लास्ट सेशन में जब हमने पढ़ाया था मैंने इसको थोड़ा सा ओवरलुक कर दिया था, इस वर्ड पर मैंने एम्फेसाइज नहीं दिया था। उसके पीछे रीजन ये था कि पहले आपको कहानी तो समझ में आ जाए। अगर कोई एसएससी या कोई पर्सन एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं था, वहाँ रजिस्टर्ड नहीं था, लेकिन GST में वो रजिस्टर हो रहा है और वो GST में रजिस्टर हो रहा है, बिजनेस कर रहा था, उसके पास स्टॉक अवेलेबल था, उसके लिए रजिस्ट्रेशन इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन अब यहाँ पर आता है और रजिस्ट्रेशन कराता है, बिजनेस कर रहा था, उसके पास स्टॉक अवेलेबल था, तो अब बताओ क्रेडिट मिलेगी कि नहीं मिलेगी? जी मैं उसी की बात कर रहा हूं। Shall be entitled to take credit of eligible duties. Sir ये तो बता दीजिए एलिजिबल ड्यूटीज क्या होती हैं। आ, आ, थोड़ा नहीं बहुत नीचे आ गए हम लोग जी। ये है आपकी एलिजिबल ड्यूटीज। जी सर मिल गई जी। अगर हम बात करें एलिजिबल ड्यूटीज तो एलिजिबल ड्यूटी मींस, ढंग से सुनेंगे बहुत आसान है, कुछ है नहीं। मैंने थोड़ा नीचे ऊपर कर दिया एक्ट से, कुछ चीज़ें ऊपर कुछ रीअरेंज कर दिया है अपने हिसाब से, तो उस चीज़ को आप लोग देख लेंगे, कहीं ऐसा ना हो आप अपनी बुक लेकर के बैठो तो कंफ्यूज हो जाएं। तो फिलहाल अगर मैं एलिजिबल ड्यूटीज़ की बात करता हूं तो उसको कौन-कौन सी क्रेडिट्स मिलेंगी। पिछले से नए में आ रहा है, पहले वो नॉट लायबल टू रजिस्टर्ड था, एग्जेम्प्टेड गुड्स मैन्युफैक्चर करता था, एग्जेम्प्टेड सर्विसेज देता था, वर्क कॉन्ट्रैक्ट नोटिफिकेशन को फॉलो करता था, फर्स्ट स्टेज डीलर था, सेकंड स्टेज डीलर था, यहाँ डिपो था मैन्युफैक्चरर का। चलो, तो अगर ये कंडीशंस थी तो उनको क्रेडिट मिलेगी किन किन चीजों की? एडिशनल ड्यूटी ऑफ एक्साइज कहाँ रजिस्टर्ड हो, goods of special important, goods of special importance act 1957, additional duty of excise textile and textile articles act 1978। तो सर आप ये कहना चाहते हैं कि इन दोनों केसेस में additional duty of excise allowed हो जाता है, क्रेडिट मिल जाएगा जी। यहीं पर ना रुकें, थोड़ा सा अगर मैं आपको और दिखाऊं तो दो चीजें और दिखेंगी। ये ये भी एक्साइज का ही है, excise duty first schedule and second schedule. The duty of excise specified in the first schedule, जिसको हम बेसिक एक्साइज ड्यूटी भी बोलते हैं, the duty of excise specified in the second schedule to the CETA 1985। तो अब अगर आप बात करें तो आपको फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन्ड एक्साइज ड्यूटी की क्रेडिट मिल जाएगी, सेकंड शेड्यूल में मेंशन्ड एक्साइज ड्यूटी की क्रेडिट मिल जाएगी, additional duty of excise special items of special importance and textile and textile articles का भी आपको एक्साइज ड्यूटी का क्रेडिट मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें, ये तो था एक्साइज ड्यूटी, लगभग लगभग सारी मिल गई आपको। कस्टम्स टैरिफ एक्ट के हिसाब से कस्टम ड्यूटी, जी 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 जी, काउंटरवेलिंग ड्यूटी है और एडिशनल ड्यूटी ऑफ कस्टम है, स्पेशल एडिशनल ड्यूटी जिसको हम लोग कहते हैं। तो additional duty under section 3 subsection 1 of customs tariff act, additional duty of additional duty leviable under section 3 subsection 5 under customs tariff act. तो कस्टम्स टैरिफ एक्ट की सेक्शन 3(1 सेक्शन 3(5 की क्रेडिट आपको मिल जाएगी। 3(1 और 3(5 क्या है, ये पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं फिर से अभी बता देता हूं। 3(1 होता है एक्साइज ड्यूटी। अगर कोई सामान आप विदेश से इंपोर्ट कर रहे हैं तो गवर्नमेंट को किस चीज का नुकसान हुआ? एक्साइज का। अगर कोई सामान आप विदेश से इंपोर्ट कर रहे हैं तो गवर्नमेंट को किस चीज का नुकसान हुआ? सेल्स टैक्स का। तो ये एक्साइज ड्यूटी और सेल्स टैक्स का कंपनसेशन है एक तरह से गवर्नमेंट को इन सेक्शंस के हिसाब से एक्स्ट्रा इंपोर्ट ड्यूटी चार्ज की जाती है। तो फिलहाल कस्टम ड्यूटी की ये दोनों हैं, हमने इन चीज़ों पर पहले भी डिस्कस किया हुआ है, तो अब आपको इसमें दिक्कत नहीं होगी। ये है कस्टम्स 3(1 एंड 3(5, इसकी क्रेडिट मिल जाएगी। ओके, लास्ट बचा हमारा NCCD, national calamity contingent duty. तो इन टोटलिटी आपको बेसिक एक्साइज ड्यूटी, ठीक है, फर्स्ट शेड्यूल सेकंड शेड्यूल की एक्साइज ड्यूटी, ठीक है, गुड्स ऑफ स्पेशल इंपॉर्टेंस, ठीक है, textile and textile articles excise duty, ठीक है, कस्टम्स का सेक्शन 3(1, कस्टम्स का सेक्शन 3(5 एंड एनसीसीडी, इतनी एलिजिबल ड्यूटीज होती हैं। तो हम लोग को ये तो समझ में आ गया एलिजिबल ड्यूटीज क्या होती हैं। वापस हम वहीं पर पहुंचने जा रहे हैं जहां हम लोग थे। अब मैं यहाँ पर फिर से इस चीज़ को स्टडी करता हूँ, ढंग से सुनेंगे, अब आपको समझ में आएगा हम किस तरह की बात कर रहे हैं। अगर कोई बंदा एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं था और अब वो इसमें रजिस्टर हो रहा है GST में, वो लाइबल नहीं था रजिस्ट्रेशन के लिए first stage dealer, second stage dealer, डिपो ऑफ अ मैन्युफैक्चरर था, या उसने एग्जेम्प्टेड गुड्स की सर्विसेज, एग्जेम्प्टेड गुड्स को प्रोवाइड करता था, मैन्युफैक्चर करता था, या एग्जेम्प्टेड सर्विसेज देता था, या वर्क कॉन्ट्रैक्ट जो नोटिफिकेशन से कवर था उसमें था, तो उसको क्रेडिट मिलेगी इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में। कहां मिलेगी क्रेडिट? इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में। किनकी क्रेडिट मिलेगी? एलिजिबल ड्यूटीज की। शेड्यूल 1 की एक्साइज ड्यूटी, शेड्यूल 2 की excise duty, goods of special importance की, and textile and textile articles की, कस्टम्स का 3(1, कस्टम्स का 3(5 एंड एनसीसीडी। इतनी चीजों की उसको एलिजिबल ड्यूटीज हैं जो उनको क्रेडिट मिलेगी। In respect of input held in stock and input, input held in stock and input content in semi और finished goods held in stock on the appointed date subject to the following conditions. अब सर इनकी क्या कंडीशन बच गई? Such input और goods are used और intended to be used for making taxable supply. एक चीज बिल्कुल याद रखेंगे कि आप, आप इन सामानों का क्या यूज करते? जी सर, यूज्ड और इंटेंडेड टू बी यूज्ड। अब, अब आप एक बात बताइए, अभी मैंने थोड़ी देर पहले कुछ और बोला, अब मैं फिर आपको कुछ पलटने जा रहा हूं। अगर कोई बंदा एग्जेम्प्टेड गुड्स के मैन्युफैक्चर में इन्वॉल्व था तो ये तो गलत लिखा है, सच इनपुट और goods are used, intended to be used भी तो लिखा है, यानी अब इस एक्ट में वो चीज टैक्सेबल हो गई। For making taxable supplies under this act, the said registered person is eligible for input tax credit or inputs under this act. ठीक है, यानी ये एक्ट उस बंदे को अलाउ करता है कि अगर आप इस एक्ट के अंतर्गत रजिस्टर्ड होते, आप एक नॉर्मल GST पे करने वाले एसएससी या रजिस्टर्ड पर्सन होते तो आपको इन इनपुट्स पर क्रेडिट मिलती। अगर ऐसा होता तो हाँ, अगर आप एग्जेम्प्टेड से टैक्सेबल में आ रहे हैं तो भी आपको क्रेडिट मिलेगी, बशर्ते उन सामानों का यूज आप टैक्सेबल सप्लाईज में करेंगे, बशर्ते इस एक्ट में ऐसे इनपुट्स पर क्रेडिट दी जाती हैं, और बशर्ते registered person is in the possession of invoice. ये तो शुरू से ही हम लोग को मालूम है कि इनपुट टैक्स क्रेडिट अगर चाहिए तो आपको इनवॉइस के पोजीशन होने चाहिए आपके पास। इंपॉर्टेंट चीज ये है, document evidencing payment of duty under the existing law in respect of such input. मैं फिर से एक इंपॉर्टेंट वर्ड की ओर आपका ध्यान आकृष्ट यानी इंडिकेट करना चाहूंगा। Pay your attention please, please. The said registered person is in the possession of invoice or other prescribed documents evidencing. ये important word है, evidencing payment of duty under the existing law in respect of such inputs.
यानी अभी तक जितनी भी हम लोगों ने बात की, मैं फिर से वापस ले आ रहा हूं सेक्शन 140 सब सेक्शन 3 में कि अगर कोई बंदा एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं था, एग्जेम्प्टेड गुड्स बनाता था, एग्जेम्प्टेड सर्विसेज देता था, नॉट लाइबल था, फर्स्ट स्टेज डीलर था, सेकंड स्टेज डीलर है, डिपो ऑफ अ मैन्युफैक्चरर है, वर्क कॉन्ट्रैक्ट जो नोटिफाइड था उसमें आता था, और अब वो रजिस्टर्ड पर्सन बन रहा है किसमें, GST में, तो एलिजिबल ड्यूटीज की क्रेडिट मिलेगी। किसकी मिलेगी? एलिजिबल ड्यूटीज की, यानी कि एग्जेम्प्टेड के केस में भी एलिजिबल ड्यूटीज की क्रेडिट मिल जाएगी। एग्जेम्प्टेड के केस में भी वो मैंने 7 पॉइंट्स बताए, उनको आप याद रखेंगे, वो एलिजिबल क्रेडिट मिलेगी बशर्ते इनका use intended to be use for taxable supplies. ठीक है, इस एक्ट ने कहीं मना नहीं किया। पोजीशन में है हमारे पास इनवॉइस, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि मेरे पास डॉक्यूमेंट ऐसा अवेलेबल है जो ये एविडेंस देता है कि मैंने एग्जिस्टिंग लॉ के तहत ड्यूटी का पेमेंट किया है, ये ड्यूटी का पेमेंट किया है। Such invoice or other prescribed document were issued not earlier than 12 months. Okay, तो ये तो नॉर्मल सी चीज है, अब तो हम लोग के दिमाग में है ही कि डेट ऑफ अपॉइंटेड डेट के जस्ट पहले के 12 महीने पहले का इनवॉइस ना हो। अपॉइंटेड डेट 1 जुलाई अगर है, आपका लॉ स्टार्ट हो रहा है GST, तो इसके जस्ट पहले के 12 महीने के अंदर का ये इनवॉइस होना चाहिए जिसकी आप क्रेडिट अलाउ करने जा रहे हैं। The supplier of service is not eligible for to get any abatement under this act. ठीक है, अंडर दिस एक्ट का मतलब ये नए वाले एक्ट में। तो ये आपकी कंडीशंस थी अगर आपको एलिजिबल ड्यूटीज की क्रेडिट लेनी है तो। हो सकता है आप क्रेडिट लेना चाहते हो। द मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, अभी भी रिवीजन ही हो रहा है, लास्ट सेशन ही चल रहा है। सोचें कि अगर हम लोगों ने आज का ये सेशन नहीं किया होता तो लास्ट सेशन में ही मैंने आपको ये क्लियर कर दिया था कि इस सेशन को, सेकंड सेशन को किए बिना अगर आप आगे बढ़ते हैं तो आपके साथ प्रॉब्लम आएगी। तो देखें कितना फर्क महसूस हो रहा होगा, आपको भी लग रहा होगा कि कई नई चीजें मिली, लेकिन अगर इन्हीं सब चीजों को लास्ट सेशन में ही मैंने मिला करके आपको बता दिया होता तो टेंशन बद से बदतर हो जाती। अच्छा, फिलहाल आगे चलते हैं। नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ एविडेंस, यानी डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहे हैं, provided that where a registered person, ठीक है, रजिस्टर्ड, सारी चीजें रजिस्टर्ड पर्सन, GST में आप क्रेडिट लेने जा रहे हैं, इसका मतलब you are a registered person. Now where a registered person other than a manufacturer, okay, other than a manufacturer or a supplier of services not in possession of an invoice. The most most important word is other than.
हम यहाँ किसी मैन्युफैक्चरर की बात नहीं कर रहे, हम यहाँ किसी सप्लायर ऑफ सर्विस की बात नहीं कर रहे, इसका मतलब हम बाकी सबकी बात कर रहे हैं बस बजाय उन लोगों के जो डायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं मैन्युफैक्चरिंग में या सर्विस देने में, यानी बाकी सारे लोगों के ट्रेडर की बात कर रहे हैं नॉर्मली, आप ये समझ लो। Where a registered person, any trader is not in possession of an invoice or any other document evidencing payment of duty in respect of inputs, अगर किसी ट्रेडर के पास डॉक्यूमेंट नहीं है, not in possession of any document or invoice evidencing payment of duty, कि इनपुट के समय उसने ड्यूटी का पेमेंट किया था, then such registered person, okay, including that the uh, uh, taxable person shall pass on the benefit, छोड़ दें अभी, अभी छोड़ दें, be follow allowed to take credit at such rate as the manner as may be prescribed। यानी ऐसे बंदे को भी जिसके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, ये एविडेंस नहीं है कि उसके पास जो आ, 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 स्टॉक है, जो उसके पास स्टॉक है उस पर उसने कितनी ड्यूटी का पेमेंट किया, he doesn't possess any invoice और any document evidencing the payment of duty. मैं यहां पर ड्यूटी का मतलब एक्साइज ड्यूटी की बात कर रहा हूं। तो कहा गया इसके लिए रूल थ्री बना है, क्योंकि ऊपर लिखा था एज मे बी प्रेस्क्राइब्ड, ठीक है ना, ये एज मे बी प्रेस्क्राइब्ड। तो वापस आते हैं, a registered person who was not registered under the existing law, ठीक है, एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं था, हम उसी की बात कर रहे हैं। और अगर एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं था और उसके पास डॉक्यूमेंट था, एविडेंस था, इनवॉइस था, तो ऊपर आ जाता, प्रोवाइडेड में क्यों जाता? अगर एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं और अब वो रजिस्टर्ड है और उसके पास डॉक्यूमेंट भी नहीं है, एविडेंसेस भी नहीं है, और वो ट्रेडर है ना कि मैन्युफैक्चरर और सप्लायर ऑफ सर्विस है। Is it clear? तो उस केस में कहा गया registered person was not registered under the existing law. तो कई लोगों को ये दिमाग में डाउट है, ये डाउट अपने दिमाग से निकालें। कौन सा डाउट हम लोग के दिमाग में है सर जी? वो ये कि आप मैन्युफैक्चरर हो, आपके पास कोई डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं है, इनवॉइस अवेलेबल नहीं है, आपके पास स्टॉक है, आप कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो, एग्जिस्टिंग लॉ में आप रजिस्टर्ड नहीं थे, तो आपको forty percent, forty percent yes sir मिल जाएगा। आगे देखते हैं, दिमाग से निकाल दें। मैंने कहा ना मैन्युफैक्चरर और सप्लायर ऑफ सर्विस को आप लोग छोड़ देंगे। A registered person who was not registered under the existing law availing credit in respect of shall be allowed to avail input tax credit on goods held in stock on the appointed in respect of which he is not in possession of any document evidencing payment of central excise duty. मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला कि हम किसकी बात कर रहे हैं, ड्यूटी का मतलब यहाँ पर केवल सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी की बात कर रहे हैं, हम उसके क्रेडिट के लेने की बात कर रहे हैं और उसके उसका हम ही, और बहुत अच्छी चीज़ आने जा रही है। मैं फिर बोल रहा हूँ, the most most important thing, important thing is yet to come, yet to come. Okay, इसका मतलब कुछ नया सीखने को मिलेगा। जी हाँ जी, और मज़ेदार सीखने को मिलेगा। वापस आते हैं। Such credit shall be allowed at the rate of 40%. अब गवर्नमेंट ने शायद 60% में कुछ चीज़ों को किया, नेक्स्ट सेशन में हम उस चीज़ को कवर कर लेंगे कि शायद टैक्स रेट जिन पर 18% से ज़्यादा है उस पर 60% की ड्यूटी मिल जाएगी। फिलहाल फिलहाल अभी हम वहाँ पर नहीं जा रहे। जो इंपॉर्टेंट चीज़ हम यहाँ आने आपको ध्यान इंडिकेट करवाना चाह रहे हैं वो क्या है, वो ढंग से सुनेंगे। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ध्यान से सही देखेंगे। 40%, 50%, 60% that would be changed. Means हम ये मानकर चलते हैं परसेंटेज रेट वगैरह चेंज होते रहते हैं, उसमें हम लोग को ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। मेन होता है कि लॉ कहता क्या है। Such credit shall be allowed. हम एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं थे, हम नए लॉ में रजिस्टर्ड हैं, हम स्टॉक वहां का यहां पर क्रेडिट लेना चाहते हैं, लेकिन खास बात यह है कि मेरे पास कोई एविडेंस अवेलेबल नहीं है जो ये साबित कर दे कि हमने ड्यूटी का पेमेंट किया है। तो इस केस में हम क्या करें? क्या हमें क्रेडिट नहीं मिलेगा? यस सर, क्रेडिट मिलेगा। अच्छा, हम किस क्रेडिट की बात करते हैं? Such credit shall be allowed. ओ ओ कि, कि किसकी क्रेडिट, कौन सी क्रेडिट की बात कर रहे हैं सर? क्लियर नहीं है। मैंने कब अभी बताया आपको क्लियर हो जाएगा, अब तो सुनने जा रहे हैं। मैंने कहा ना कान और आंख दोनों खुले रखेंगे। Such credit shall be allowed at the rate of 40%. 40% of what? 40% of what? 40% of the central tax. Uh, uh, central tax. तो इसका मतलब हमारा इस एक्ट के हिसाब से यानी GST एक्ट के रेट का 40%। सेंट्रल टैक्स का मतलब कहीं लिख लें सीजीएसटी, ना तो यूटीजीएसटी, ना एसजीएसटी, ना आईजीएसटी। सेंट्रल टैक्स का मतलब सीजीएसटी के रेट का 40%। सर आप ना बहुत कंफ्यूज कर देते हैं, नहीं कर देते हैं। मैं कंफ्यूज नहीं कर रहा, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा हूं। मैंने क्या बोला? मैंने बोला अगर आप एग्जिस्टिंग लॉ में रजिस्टर्ड नहीं थे, रीजंस आपको मालूम है क्यों, आप नए लॉ में रजिस्टर्ड हो रहे हैं, आप अपने स्टॉक को ले आना चाह रहे हैं, उस पे दिए गए ड्यूटी का आपके पास एविडेंस है तो पूरी केयर क्रेडिट ले लो ना, दिक्कत क्या है? एलिजिबल ड्यूटीज ले लो ना, दिक्कत क्या है? लेकिन प्रॉब्लम तो उस समय आती है जब मेरे पास एविडेंसेस अवेलेबल नहीं है, और जब मेरे पास एविडेंसेस अवेलेबल नहीं है तो मुझे 40% ऑफ the central tax की क्रेडिट मिलने जा रही है। ओके, Have patience. Such credit shall be allowed at the rate of 40% of the central tax applicable on supply of such goods after the appointed date. Okay, आप ना ये देखो कि अगर ये सामान आज GST लागू होने के बाद अगर सप्लाई किया जाता तो उस पर कितना सीजीएसटी लगता, और जितना सीजीएसटी लगता उसका 40% आप क्रेडिट ले लियो ना अपॉइंटेड डेट में, कौन मना कर रहा है? And shall be credited after the central tax payable on such supply has been paid. फिलहाल the scheme shall be available for 6 tax period from the appointed date. Sir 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 ये सारी चीज़ें आपने लास्ट सेशन में तो नहीं बताई थी, मैंने थोड़ा लाइटली ले लिया था केवल ये बताने के लिए कि 143 में क्या है। आज तो आप उसकी तह तक जा रहे हैं और इम्पॉर्टेंट चीज़ फिर से सुन लें, ये 6 पीरियड टैक्स पीरियड क्या है? The scheme shall be available from the appointed date से 6 टैक्स पीरियड, फिर से एक नया लोचा। अरे ये अपॉइंटेड डे है, यहाँ से स्टॉक यहाँ आ गया, अब दिक्कत क्या है सर जी, फिर 6 महीना आगे। जी हाँ जी, आपको हर महीने गवर्नमेंट को ये बताना होगा कि वो सामान जो कभी हम एग्जेम्प्टेड थे या लाइबल नहीं थे, जो हम यहाँ लाए हैं अपॉइंटेड डेट में, 6 महीने तक उसका हिसाब किताब आपको गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, बार बार लगातार। जी अच्छा, थोड़ा और आपको कंफ्यूज अब मैं कर दूं, तैयार रहेंगे? तैयार हैं sir? After the appointed date credit मिल जाएगी 40% of the central tax and shall be credited. अच्छा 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 अच्छा, उसकी क्रेडिट कब मिलेगी? तुरंत, after the central tax payable on such supply has been paid. यानी आप सामान बेचते जाओ, आप जितना सामान सप्लाई करोगे उसके सीजीएसटी की 40% की क्रेडिट लेते जाओगे, वन स्ट्रेच में नहीं है जी। इसीलिए तो ये वर्ड यूज किया गया है, the scheme shall be available for 6 tax periods from the appointed date. 6 महीने तक आपको गवर्नमेंट को इसका हिसाब देना पड़ेगा जी। Such credit of central tax shall be availed subject to satisfying the following condition. Okay, कितनी कंडीशन है भाई, पता चल गया, कंडीशन अब ज्यादा नहीं है, कुछ भी नहीं है। पहला ये कि वो निल रेटेड नहीं थे, एग्जेम्प्ट फ्रॉम ड्यूटी नहीं थे।
हाँ, हमने जो सामान दिया था, लिया था, उस पर ड्यूटी मैंने दी थी, तभी तो हम क्रेडिट की बात कर रहे हैं। तो एग्जेम्प्ट होगा तो हम क्रेडिट की बात ही नहीं करेंगे। जी sir. Document for procurement of such goods, यहां पर वर्ड मैंने नहीं यूज किया है एविडेंस, यहां पर मैंने किया है, मैंने ये वर्ड बिल्कुल यूज नहीं किया है। तो आपको ये समझ में आएगा कि हमारे पास एटलीस्ट वो डॉक्यूमेंट तो अवेलेबल हो जो भले ये ना बताए कि आपने ड्यूटी कितनी पे की, जो ये तो बताए कि सामान आपके हाथ में है। जी सर। रजिस्टर्ड पर्सन, अब देखें वो सिक्स टैक्स पीरियड वाला अब आपको क्लियर होने वाला है, ढंग से सुनेंगे। Registered person shall, registered person availing this scheme and having furnished the details of stock held by him in accordance with the provision of B, जो ऊपर हम लोगों ने देखा, submit a statement in GST trans at the end of, at the end of each of the six tax period during the scheme is in operation, indicating therein the detail of supply of such goods affected during the tax period. हर छह महीने में कितना सामान उसने उस को बेचा, जितना बेचा उतना टैक्स दे दिया और उसके 40% की क्रेडिट ले ली। अब समझ में आया? अच्छा, तो कुछ ऐसा हिसाब किताब था, हमको तो पता ही नहीं चल रहा था। The amount of credit allowed shall be credited to the electronic credit ledger of the applicant maintained, ठीक है, EMT2 यानी कि electronic credit ledger. The stock of goods on each of the credit is available so stored that it can be easily identified. ये तो मैंने लास्ट सेक्शन में ही आपको बता दिया था। अब जाकर आज आप लोगों का ये टॉपिक क्लियर हुआ कि सेक्शन 141 में क्या था, सेक्शन 142 में क्या था और सेक्शन 143 में क्या था। आज हम इस चीज़ को आगे स्टॉप करते हैं, वो इसलिए क्योंकि आगे आप देख लें आपको अभी पढ़ना क्या है। अभी तो ब्लड प्रेशर थोड़ा हाई होने वाला है, क्योंकि जैसे जैसे देखिए भाई, जिस चीज़ को जितना प्रैक्टिस करेंगे वो चीज़ उतनी दिमाग में यहाँ सेट होगी। ये तो हम लोग भी जानते हैं, कोई नई बात बताइए छोड़ देते हैं। चलें सेक्शन 140 सबसेक्शन 4 को भी मैं क्लियर करवा देता हूँ। Hardly it will take 4 to 5 minutes, कुछ नया हो जाएगा आज के दिन। अ रजिस्टर्ड पर्सन, सर ना बोलिए, समझ में आ चुका है। Who was engaged in the manufacture of, ढंग से सुनेंगे, टैक्सेबल एंड एग्जेम्प्टेड। क्या करता था? मैन्युफैक्चर करता था टैक्सेबल और वर्ड क्या लिखा है? As well as, all is well नहीं लिखा है, एज वेल एज। यानी मैं मैन्युफैक्चरर था, मेरे पास दो तरह के सामान आउटपुट में आते थे, एक टैक्सेबल एक एग्जेम्प्ट। ओके, मैं फिर अपनी बात करूं तो मेरे पास मैं जो सर्विसेज देता था वो टैक्सेबल थी और एग्जेम्प्टेड थी। क्लियर है? ठीक है सर। अब प्रॉब्लम आती है कि जो स्टॉक आया होगा उसको हम कैरी फॉरवर्ड उसका इनपुट टैक्स लेना चाहेंगे। जी सर। सर आपने अब हमें दो चीज़ें बता दी। पहले बताया था सेक्शन 140 सब सेक्शन 1 में इनपुट जो टैक्सेबल था एग्जेम्प्टेड नहीं था, उसके बारे में आपने बताया था, पहले भी रजिस्टर्ड था अब भी आ रहा है। अब इसकी बात दूस, दूसरा हम लोगों ने कैपिटल गुड्स की बात की, तीसरा हम लोगों ने बात किया कि पहले एग्जेम्प्टेड था अब वो रजिस्टर्ड बंदा बन रहा है। यानी कि अब जो आप फोर में बात कर रहे हैं ना वो पहले और तीसरे का मर्ज है, वो पहले और तीसरे का मर्ज है, तो होने दो। इसका आंसर भी वही है जो आप जानते हैं। क्या जानते हैं? जितनी चीजों पर पहला रूल लगता है ना लगा दो, ये देखो, और जिस पर तीसरा लगता है ना उस पर तीसरा लगा। जब मैं पेन यहाँ चला रहा हूँ तो एक बार जरूर देख लें मैं किसको क्लिक कर रहा हूँ। मैं फिर से क्लिक करने जा रहा हूँ, जहां पर पहला प्रोविजन लगता है वहां पहला लगा दे, जहां 143 लगता है वहां 3 लगा दे, बात खत्म। क्लियर? जी sir. The same provision shall be construed with respect to VAT credit under the SGST Act. क्योंकि हमने यहाँ पर बात किसके लिए की थी? सेनवेट क्रेडिट के लिए। तो जहां जहां हम सेनवेट क्रेडिट की बात करते हैं वहां पर वैट और की भी बात ऐड कर देते हैं। Is it clear? जी, ताकि हम लोग को अलग से SGST Act ना पढ़ना पड़े। ये क्लियर हो गया। तो सेक्शन 140 सब सेक्शन 4 जहां दोनों मिक्स हैं, एग्जेम्प्टेड और टैक्सेबल, वहां पर दोनों प्रोविजंस को मिक्स करके हम चलेंगे। अब आइए देखिए सेक्शन 140 सब सेक्शन 5 हम बिल्कुल आज नहीं बताने जा रहे। सामान चला था तब जब एग्जिस्टिंग लॉ था, क्या था, और हाथ में मेरे कब आ रहा है? <laughs> जब GST लग गया, यानी कि 28 जून को सामान चला, 2 जुलाई को मेरे पास या 3 जुलाई को मेरे पास पहुंचा, हो सकता है। तो फिलहाल इन सारी चीजों को हम लोग नेक्स्ट सेशन में देखेंगे।
और मज़ा आने वाला है, अभी तो बहुत चीज़ें बची हुई हैं। आप लोग इनकी तैयारी करें। नेक्स्ट सेशन में फिर से आपसे मुलाकात होगी। सेक्शन 140 सब सेक्शन 5 से स्टार्ट करेंगे। अब मैं आपको सेक्शन 140 सब सेक्शन 1 2 3 बिल्कुल नहीं बताने जा रहा। यस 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 यस, एक चीज़ छूट गई, बट एक चीज़ छूट गई, एक चीज़ रह गई हमसे जो मुझे आपको बताना था।
ये रहा सेक्शन 140 सब सेक्शन 5 जो अभी भी ख़त्म किया। अच्छा, इसको हम लोग ने शुरू ही कहाँ किया कि ठीक है, कोई चीज़ रही नहीं। नेक्स्ट सेशन में यहाँ से हम लोग फिर स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।